हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके शेयर करने वाली हूँ सूजी और आलू का बहुत ही टेस्टी स्नैक्स। आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो एक कढ़ाई में मैंने ऐड कर दिया मौरी, लहसुन बारीक कटा हुआ और साथ में मैं अभी ऐड कर दूँगी ऑनियन के स्लाइसेस और हरी मिर्ची। इसे हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। तो आपको ऑनियन को तब तक पकाना है जब तक ये अच्छी तरीके से सॉफ्ट नहीं होता है। तो मैंने इस स्टेज पे ऐड कर दिया था नमक ताकि जो प्रोसेस है ऑनियन सॉफ्ट होने का वो थोड़ा फास्ट हो जाए। फिर मैंने ऐड कर दिया था हल्दी, अच्छे से मिक्स करके मैं इसमें ऐड कर दूँगी बॉइल्ड पोटैटो। तो मैंने यहाँ पे तीन बड़े बॉइल्ड पोटैटो यूज़ किए हैं। इसे हम कर लेंगे अच्छी तरीके से मिक्स और इसे कुक करेंगे हम लो फ्लेम पे ही। फिर उसके बाद मैंने ऐड कर दिया था यहाँ पे धनिया पत्ता और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स होने के बाद हम इसे ढक के रख देंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए, ताकि जो भी हम सबने ऐड किया है वो पोटैटो में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए और उन सब का फ्लेवर आ जाए। तो एक से डेढ़ मिनट मैंने इसे रखा था कुक होने के लिए लो फ्लेम पे। हो चुके हैं एक से डेढ़ मिनट। अब हम इसे रख देंगे साइड में। फिर मैंने एक बाउल में ऐड कर दिया था एक बड़ा कप रवा और आधा कप दही। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छी तरीके से बाइंड हो जाए दही के साथ में। तो मैंने इसे रखा था 10 मिनट के लिए ढक के, तो 10 मिनट हो चुके हैं। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके हम इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो करेंगे डोसे के बैटर जैसी, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। तो पानी की कंसिस्टेंसी आप देखिएगा, क्योंकि जो रवा है वो पानी ज़्यादा सोक करता है, तो इसीलिए आप कंसिस्टेंसी थोड़ा-थोड़ा करके ऐड कर दीजिएगा पानी और फिर साथ में मिक्स करते जाइएगा ताकि एकदम से ज़्यादा लिक्विड ही ना हो जाए, ठीक है दोस्तों। तो अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और बैटर हमारा तैयार हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे डोसा पैन में थोड़ा सा ऑयल पहले ऐड किया है और फिर हम स्प्रेड करेंगे इस पर बैटर और अच्छी तरीके से इसे स्ट्रक्चर दे देंगे डोसे का और इसे अच्छी तरीके से हम कुक कर लेंगे लो फ्लेम पे ताकि अच्छी तरीके से जो डो रवा है वो अच्छी तरीके से कुक हो जाए। तो मैंने दोनों साइड से इसे कुक किया है, फ्लिप भी किया है और दोनों साइड इसका अच्छी तरीके से कुक कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में और उसके बाद हम इसमें करने वाले हैं आलू की सब्ज़ी जो हमने तैयार की थी उसकी स्टफिंग। तो वो ठंडी हो चुकी थी, तो अब हम इसकी करेंगे स्टफिंग और इसे कर लेते हैं कवर इस तरीके से। हल्के हाथों से, अगर वो सेट नहीं हो रहा है तो आप प्रेस कर सकते हो, वैसे तो हल्के हाथों से हो जाएगा क्योंकि जो डोसा था वो गरम-गरम था, तो वो इस तरीके से कवर हो जाता है। तो इसी तरीके से मैं सारे बैटर से डोसे बना लूँगी और यहाँ पे हमारा एक हेल्दी और टेस्टी वाला जो स्नैक है वो बनके तैयार हो चुका है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप सभी के घर पे कैसा लगा और आपको भी कैसा लगा। तो मैंने और भी बहुत सारे स्नैक्स के वीडियो अपलोड किए हैं, आप ज़रूर मेरे चैनल पर जाके देख लीजिएगा। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।